नमस्कार भक्तगण, हमारे इस चैनल में आप सभी का विशेष हार्दिक अभिनंदन है। भक्तगण, आज एक और नई प्रस्तुति के साथ हम आपके समक्ष हाजिर हैं। आज हम आपको एक पौराणिक कथा के माध्यम से ये बताने जा रहे हैं कि माँ लक्ष्मी भगवान विष्णु जी के चरण क्यों दबाती हैं। अक्सर धार्मिक कैलेंडरों और तस्वीरों में माँ लक्ष्मी जी को भगवान विष्णु जी के पैर दबाते हुए दिखाया जाता है। इस बारे में कुछ लोगों के मन में ये संशय बना रहता है कि आखिर माँ लक्ष्मी जी भगवान विष्णु जी के पैरों को क्यों दबाती हैं, आखिर इसके पीछे धार्मिक क्या कारण हो सकता है। ये तमाम जिज्ञासा किसी के भी मन में आ सकती हैं और उसके मन को विचलित कर सकती हैं। आइए हम आपको विष्णु पुराण और धार्मिक पुस्तकों और पौराणिक मान्यताओं के अनुसार बताते हैं कि आखिर माँ लक्ष्मी जी विष्णु भगवान जी के पैर क्यों दबाती हैं। आइए जानते हैं पौराणिक कथा के बारे में। एक बार नारद जी ने माँ लक्ष्मी जी से पूछा कि वो हमेशा विष्णु जी के पैर क्यों दबाती रहती हैं। लक्ष्मी जी ने जवाब दिया कि चाहे मनुष्य हो या देवी या देवता, ग्रहों के प्रभाव से कोई अछूता नहीं रहता है। महिलाओं के हाथ में देवगुरु बृहस्पति जी का वास होता है तो पुरुषों के पैरों में दैत्य गुरु शुक्राचार्य का। ऐसे में जब कोई महिला पुरुष के चरण दबाती है तो देव और दानव का मिलन होता है और इससे धन लाभ का योग बनता है। यही कारण है कि मैं हमेशा श्री हरि जी के चरण दबाती हूँ। पुराणों के अनुसार लक्ष्मी जी को भगवान विष्णु ने अपने पुरुषार्थ के बल पर ही अपने वश में रखा था, जो हमेशा सभी के कल्याण का भाव रखते हैं। जो लक्ष्मी जी विष्णु जी के पास है वो धन और संपत्ति है। श्री हरि इनका उचित उपयोग मानते हैं और जानते हैं। यही कारण है कि महालक्ष्मी जी श्री विष्णु जी के पैरों में उनकी दासी बनकर रहती हैं। इसके अलावा भी इससे जुड़ी एक पौराणिक कथा और है, आइए उसे भी सुनते हैं। एक अन्य पौराणिक कथा के अनुसार लक्ष्मी जी की बहन अलक्ष्मी उनसे ईर्ष्या रखती थी और ऐसा इसलिए क्योंकि अलक्ष्मी बिल्कुल भी आकर्षक नहीं थी। उनकी आंखें भड़कीली, बाल फैले हुए और बड़े-बड़े दांत थे। देवी लक्ष्मी जी जब भी अपने पति यानी श्री हरि जी के साथ होती तब अलक्ष्मी हमेशा वहां पहुंच जाती थी। यह बर्ताव लक्ष्मी जी को बिल्कुल पसंद नहीं आता था। उन्होंने अलक्ष्मी से कहा कि तुम मुझे और मेरे पति को अकेला क्यों नहीं छोड़ देती। तब अलक्ष्मी ने कहा कि उनकी कोई पूजा नहीं करता है, इसलिए जहां भी लक्ष्मी जी जाएंगी वो वहां उनके साथ जाएंगी। यह सुन देवी लक्ष्मी जी क्रोधित हो गई और अलक्ष्मी को श्राप दे दिया। उन्होंने कहा कि मृत्यु के देवता तुम्हारे पति हैं, गंदगी, ईर्ष्या, लालच, आलस, रोष जहां भी होगा तुम वहीं निवास करोगी। ऐसे में माँ लक्ष्मी हमेशा ही अपने पति के चरणों की गंदगी दूर करती रहती हैं, जिससे अलक्ष्मी कभी भी उनके आसपास न आ जाए। कहा जाता है कि सौभाग्य और दुर्भाग्य एक साथ चलते हैं। ऐसे में दुर्भाग्य कई बार आपके जीवन में प्रवेश करने के मौके तलाशता रहता है। अलक्ष्मी भी इसी तरह घर के बाहर बैठकर लक्ष्मी जी के जाने का इंतज़ार करती है। जहाँ पर गंदगी मौजूद होती है या लालच और ईर्ष्या होती है, वहाँ कलह और कलेश का वातावरण बन जाता है। इससे यह संकेत मिलता है कि घर में अलक्ष्मी का प्रवेश हो चुका है। ऐसे में लोगों को माँ लक्ष्मी की पूजा निरंतर करते रहना चाहिए, जिससे अलक्ष्मी घर में प्रवेश ना कर सके। एक बार प्रेम से बोलेंगे भगवान विष्णु भगवान की जय और माँ लक्ष्मी जी की जय। तो भक्तगण, ये थी हमारी आज की पेशकश, जिसमें हमने आपको ये बताया कि क्यों माँ लक्ष्मी सदैव विष्णु भगवान के पैर दबाती रहती हैं। आपको हमारी आज की प्रस्तुति कैसी लगी, अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में अभिव्यक्त करें और अगर आज की प्रस्तुति आपको पसंद आई हो तो कृपया इसे लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें और हाँ, हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। कथा श्रवण के लिए आप सभी का विशेष विशेष आभार। बहुत बहुत धन्यवाद।